यूपी उपचुनाव में BJP गठबंधन को झटका देंगे अखिलेश यादव, 96 सीट पर इन नामों पर सपा में मंथन। उत्तर प्रदेश स्थित मिर्जापुर की 96 विधानसभा सीट पर उम्मीदवार को लेकर समाजवादी पार्टी में कई नामों पर मंथन शुरू हो गया है। उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव और उपचुनाव को लेकर सियासी हलचल अपने चरम पर पहुंच रही है। यूपी उपचुनाव के लिए दोनों ही सीटों पर नामांकन इसी हफ्ते शुरू होगा, लेकिन इससे पहले सियासी दलों में उम्मीदवारों के नामों पर चर्चा शुरू हो चुकी है। खासतौर पर BJP और समाजवादी पार्टी गठबंधन में उम्मीदवारों के नामों पर चर्चा जारी है। सपा प्रमुख अखिलेश यादव शनिवार को लखनऊ स्थित पार्टी मुख्यालय पहुंचे थे। यहां उपचुनाव और निकाय चुनाव से संबंधित तमाम मुद्दों पर चर्चा हुई। सूत्रों की माने निकाय चुनाव की तैयारियों और जिला महानगर अध्यक्ष के नाम पर चर्चा करने के साथ ही अखिलेश यादव ने मिर्जापुर की 96 विधानसभा सीट के उपचुनाव पर भी मंत्रणा की है। इस सीट पर सपा में उम्मीदवार के नाम को लेकर भी शनिवार को मंथन हुआ है। इन नामों पर हो रहा है मंथन। सूत्रों की माने तो 96 सीट पर उपचुनाव के लिए पूर्व विधायक कालीचरण, मिर्जापुर के जिलाध्यक्ष देवी प्रसाद चौधरी और कीर्ति कोल समेत कई नामों पर अखिलेश यादव ने चर्चा की है। हालांकि ये भी दावा किया जा रहा है कि सपा के नेता दिवंगत विधायक राहुल कोल की पत्नी रिंकी से भी संपर्क कर रहे हैं। दरअसल अखिलेश यादव ने मिर्जापुर के नेताओं से चुनाव की तैयारी करने के साथ ही जल्द नाम की घोषणा की बात कही है। इन नामों पर हो रहा मंथन। सूत्रों की माने तो 96 सीट पर उपचुनाव के लिए पूर्व विधायक कालीचरण, मिर्जापुर के जिलाध्यक्ष देवी प्रसाद चौधरी और कीर्ति कोल समेत कई नामों पर अखिलेश यादव ने चर्चा की है। हालांकि ये दावा किया जा रहा है कि सपा के नेता दिवंगत विधायक राहुल कोल की पत्नी रिंकी से भी संपर्क कर रहे हैं। दरअसल अखिलेश यादव ने मिर्जापुर के नेताओं से चुनाव की तैयारी करने के साथ ही जल्द नाम की घोषणा की बात कही है।